हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel Kanishka Vishway academy में आपका स्वागत है। आपके प्रीवियस रिस्पॉन्स एंड लाइक्स को देखते हुए मैं आज आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। मुझे उम्मीद है कि इस रेसिपी से प्रीवियस रेसिपीज के कंपैरिजन में ज़्यादा धमाकेदार रिस्पॉन्स मिलेगा। आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ वह है पालक एवं बेसन से बनने वाली bhajibada chaat recipe.
इसे शुरू करने के लिए सबसे पहले हम पालक लेते हैं और इसे कटर की सहायता से धीरे धीरे काटेंगे। इस तरह से देखिए, इसमें छोटे छोटे पीसेस इसके कट रहे हैं। इसी तरह से हम धीरे धीरे इसे पूरा अच्छे से काट लेंगे। इसके बाद इस कटी हुई पालक को एक बड़े बाउल में डालना है। इसके बाद हम बारीक कटी हुई थोड़ी लंबी प्याज इसमें मिलाते हैं। बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। इसके बाद कसूरी मेथी, इससे अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद अजवाइन लगभग हाफ टी स्पून मिला देंगे इसमें। इसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। अब जो बेसन हमने लिया हुआ है उसको पूरा डाल देंगे। रेड चिली पाउडर लगभग हाफ टी स्पून इसमें मिला देंगे। इसके बाद लगभग हाफ टी स्पून सूखा धनिया, नमक स्वाद अनुसार, हींग लगभग 1/4 टीस्पून। अब एक बड़ी चम्मच की सहायता से इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छी तरह से मिलाते हैं।
अब एक बाउल में लगभग आधा बाउल पानी लेकर इसको धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा डालते हुए मिलाते जाएंगे। एक साथ पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। जैसा हम पकोड़े के लिए पेस्ट तैयार करते हैं उससे लगभग थोड़ा सा थिक रहने देना है इसे हमें। अब लगभग ये तैयार है। यदि आपको ये पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड subscribe ज़रूर करें। अब भाजी बड़ों को तलने के लिए एक कढ़ाई में तेल डालकर उसे गर्म करते हैं। हाथों में पानी लगाकर इसके बाद बड़ों का मिक्सचर धीरे धीरे उंगलियों पर लेकर उसे दूसरे हाथ की हथेली पर रखकर थोड़ा सा फैलाते हैं। देखिए इस तरह से धीरे धीरे बनाना है इसको। इस तरह से ये ज़्यादा फटेगा भी नहीं और बहुत अच्छा एक जैसा बन जाता है। अब पहले हम चेक करेंगे कि तेल गर्म हुआ है कि नहीं। हाथ में आंच लगने लगती है तो पता चल जाता है। बाद में थोड़ा सा मिक्सचर डालकर देखते हैं, लगभग तेल गर्म होने लगा है। अब इसके बाद जो भाजी बड़ा हमने बनाया है उसको हम तेल में आराम से डाल देंगे। इसी तरह से दूसरा भाजी बड़ा भी तैयार करना है। इसको भी पानी लगाकर हाथ में लेना है जिससे चिपकेगा नहीं, और इसे भी बिल्कुल धीरे से कढ़ाई में डाल देंगे। अब इसी तरह हम धीरे धीरे एक एक करके सारे बड़े बना लेंगे और उनको कढ़ाई में डालकर अच्छे से तल लेंगे। अभी तक आपने आलू मटर छोले की चाट तो खाई होगी, पर इस बार आप bhaji bada special chaat ज़रूर ट्राई कीजिए। जब बड़ों का कलर चेंज होने लगे तो उन्हें हम एक एक करके पलट देते हैं।
इनको एक बार पलटने के बाद फ्लेम लो कर देते हैं और हल्का सुनहरा होने पर इन्हें एक बार फिर से पलट लेंगे। देखिए कलर कितना अच्छा आने लगा है। इसी तरह इन्हें हल्का सुनहरा होने तक हमें सेकना है। अब इसके बाद हमें इन्हें प्लेट में निकालना शुरू करते हैं। जब पूरे बड़े गोल्डन कलर के हो जाएं तो हम उन्हें प्लेट में आसानी से रख लेते हैं। अब इन्हें थोड़ा ठंडा होने के बाद एक कटोरी की सहायता से अच्छे से दबा देते हैं। इस तरह देखिए इन्हें फ्लैट करना है। अच्छे से प्रेस करते जाएंगे और पूरी बड़ों को अच्छे से दबाना है। देखिए अब सारे बड़े फ्लैट हो चुके हैं। अब इसके बाद इन्हें फिर से एक बार ऑयल गर्म करके कढ़ाई में डालेंगे। पहले कढ़ाई में तेल को गर्म होने देते हैं। अब हम डालना शुरू करते हैं। ये देखिए तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसी तरह हम सारे बड़ों को डाल देंगे। गैस की फ्लेम लो रखेंगे और उन्हें एक एक करके पलट देंगे। बड़ों में से बहुत ही अच्छी तरह की सुगंध आने लगी है क्योंकि ये लगभग पककर तैयार हैं। बस थोड़ा सा इंतज़ार और। अब हम इन्हें फिर से प्लेट में निकालेंगे।
इस तरह बड़ों को दोबारा तलने से इनमें क्रिस्पीपन ज़्यादा रहता है। बहुत क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी होते हैं। इसे खाने में बहुत ही मज़ा आता है। ये देखिए सारे बड़े तैयार हैं। अब इसके बाद हम एक प्लेट लेकर इसमें दो बड़ों को इस प्रकार रखेंगे। इसके ऊपर से खजूर और इमली की चटनी डालेंगे। ये हरी चटनी है जो हरी धनिया, हरी मिर्ची और पुदीने से बनाई गई है। इससे ही बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। इसके बाद प्याज थोड़े लंबे स्लाइस कटे हुए पतले पतले इसके ऊपर से रखना है। इसके बाद बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और अब दही डालते हैं जो मिक्सी में फेंटा हुआ दही है। यदि अभी तक आपने वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक और चैनल को subscribe ज़रूर करें। सादा नमक स्वाद अनुसार और काला नमक लगभग 1/4 टीस्पून इसमें ऊपर से डालना है। हम लौंग सेव ऊपर से डालते हैं। लौंग सेव के स्थान पर हम चाहें तो आलू भुजिया सेव का भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद ऊपर से खट्टी मीठी खजूर और इमली की चटनी फिर से डालते हैं और थोड़ी सी हरी चटनी भी फिर से डालेंगे।
अब इसके ऊपर से बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। इसके बाद हरे धनिए की पत्ती से इसको गार्निश करेंगे। ये हमारी bhaji bada special chaat बनकर तैयार हो गई है।